हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार जय हिंद। आज का टॉपिक है अंतःस्रावी तंत्र, endocrine system. अंतःस्रावी तंत्र के अंतर्गत harmones का अध्ययन किया जाता है। harmones, अंतःस्रावी ग्रंथियां, बहिःस्रावी ग्रंथियां होती है। अभी ग्रंथि क्या होती है और अंतःस्रावी बहिःस्रावी किसे कहते हैं अभी देखते हैं। अंतःस्रावी तंत्र में विभिन्न तंत्रस्रावी ग्रंथियों की संरचना, क्रियाविधि एवं से harmones संबंधित harmones का अध्ययन किया जाता है। सर्वप्रथम खोजा गया harmones है सिक्रेटिन harmones. ये सबसे ज़्यादा सीक्रेट था, यानी कि अभी कोई चीज़ जब जब तक खोज नहीं हुई होती है तब तक सीक्रेट रहती है, छुपी हुई रहती है, तो ये सबसे ज़्यादा सीक्रेट था, तो इसलिए सबसे पहला खोजा गया हार्मोन सिक्रेटिन हार्मोन, सीक्रेट से सिक्रेटिन हार्मोन। इसकी खोज स्टार्लिंग एंड बेलिस ने किया था। छोटी आंत के ड्यूडेनम की दीवारों से एस सेल से इसकी खोज की गई थी। अंतःस्रावी विज्ञान के जनक हैं एडिसन। एडिसन को अंतःस्रावी विज्ञान के जनक कहा जाता है, फादर ऑफ एंडोक्राइनोलॉजी। ग्रंथियां तीन प्रकार की होती है, लेकिन इससे पहले बात यह है कि ग्रंथि क्या होती है। अगर कोई भी अंग harmones अथवा एंजाइम बनाता है, एंजाइम मतलब जूस, जैसे पसीना एक जूस है, दुग्ध निकलता है एक जूस है, लार निकलता है एक जूस है। तो अगर कोई भी ग्रंथि या तो harmones बनाती है या तो एंजाइम्स बनाती है, हार्मोन अथवा एंजाइम बनाती है, तो उसे अंग, कोई भी अगर अंग शरीर का कोई भी इंटरनल एक्सटर्नल कोई भी अंग अगर harmones अथवा एंजाइम बनाता है तो उसे अंग नहीं, उसे ग्रंथि का नाम दिया जाते हैं, उसे ग्रंथि कहने लगते हैं। तो ग्रंथि क्या है? ऐसा अंग जो harmones बनाए अथवा एंजाइम बनाए। इसी आधार पर ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि, बहिःस्रावी ग्रंथि और मिश्रित ग्रंथि। अंतःस्रावी का मतलब जो harmones बनाती हैं उन्हें अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। बहिःस्रावी जो एंजाइम बनाती हैं और जो दोनों बनाते हैं, harmones भी बनाते हैं एंजाइम भी बनाते हैं, उन्हें मिश्रित ग्रंथि बोलते हैं। तो इस आधार पर ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं, अंतःस्रावी, बहिःस्रावी और मिश्रित ग्रंथियां। अंतःस्रावी ग्रंथि और बहिःस्रावी ग्रंथि, इनमें क्या अंतर होता है? हमने अभी बताया कि अंतःस्रावी ग्रंथि harmones बनाती हैं, बहिःस्रावी ग्रंथि एंजाइम्स का निर्माण करते हैं, एंजाइम्स मतलब जूस। अंतःस्रावी ग्रंथि नलिका विहीन होती है। नलिका विहीन मतलब कि ये जो अपना एंजाइम बनाती हैं वो बनाकर सीधा रक्त में डाल देती है, ब्लड में डाल देती है, कोई इसके लिए ले जाने के लिए नलिका नहीं होती है, यानी कि एंजाइम रक्त के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है। ये नलिका विहीन होती है जो कि अपने उत्पाद harmones को सीधे रक्त में मिला देती है। और बहिःस्रावी ग्रंथि नलिका युक्त होती है, इनके पास नलिका होती है, ये जो उत्पाद करती है एंजाइम बनाती हैं, उस एंजाइम को जहाँ पहुंचाना होता है नलिका के द्वारा पहुंचाया जाता है। तो इसके पास नलिका होती है, नलिका युक्त होती है, अपने उत्पाद या अर्थात एंजाइम को नलिकाओं के द्वारा लक्षित स्थान पर पहुंचाती है।
अंतःस्रावी ग्रंथि, इनका स्रावी पदार्थ हमने बताया harmones है, ये harmones रिलीज करती हैं, तो इनका स्रावी पदार्थ harmones है। शरीर में विशिष्ट स्थान पर पहुंचकर विशिष्ट परिवर्तन करते हैं। और बहिस्रावी ग्रंथि का स्रावी पदार्थ है एंजाइम, वहीं का ये वही कार्य करता है जहां स्रावित करके नलिका द्वारा भेजा जाता है। यानी कि harmones जो है, harmones जो अंतःस्रावी ग्रंथि रिलीज करती है, उनके पास नलिका तो नहीं होती है, तो ब्लड ले जाती है, ब्लड में डाल देती है, तो ब्लड जहां जरूरत होती है हर जगह तक पहुंचा देती है, और जहां जरूरत होती है वहां पर ये विशिष्ट परिवर्तन करती है अपना जो करना होता है। बहिस्रावी ग्रंथियां नलिका युक्त होती हैं, इनके पास नलिका होती है, तो नलिका द्वारा जहां पहुंचाया जाता है वहीं पहुंचाया जाता है, और जब वहीं पहुंचेगी तो वहीं पर अपना कार्य करेगी, हर जगह तो करेगी नहीं। इसका एग्जाम्पल है पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि इत्यादि। अभी देखेंगे सबके। बहिस्रावी ग्रंथि के एग्जाम्पल है लार ग्रंथियां, यकृत ग्रंथि, स्वेद ग्रंथि, स्तन ग्रंथि। स्तन ग्रंथि जहाँ से दूध निकलता है, लार ग्रंथि लार निकलता है, स्वेद ग्रंथि पसीना निकलता है। तो वो सब पसीना और लार जूस ये एक प्रकार का जूस है, इसे एंजाइम बोलते हैं। मिश्रित ग्रंथि अभी हमने बताया जो दोनों का निर्माण करते हैं उन्हें मिश्रित ग्रंथि कहते हैं, यानी कि harmones भी बनाएंगी, एंजाइम्स भी बनाएंगी। तो ये अंतःस्रावी ग्रंथि था बहिस्रावी ग्रंथि दोनों रूपों में कार्य करती है, यानी कि harmones भी बनाती है और एंजाइम्स भी बनाती है। फॉर एग्जाम्पल अग्नाशय, पैंक्रियाज, अंडाशय, ओवरीज, वृषण, टेस्टिस, वृक्क, किडनी इत्यादि सब दो मिश्रित ग्रंथियां हैं। मुख्य रूप से मिश्रित अग्नाशय को ही बोला जाता है, बाकी और भी हैं। harmones एंजाइम में अंतर क्या है ये देखते हैं। harmones ये प्रोटीन, पेप्टोन्स, एमिनो अम्ल, स्टेरॉइड अथवा उसके व्युत्पन्न से बने होते हैं। ये होते क्या है प्रोटीन, पेप्टोन्स, एमिनो अम्ल, अभी इसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे। भोजन एवं पोषण, फूड एंड न्यूट्रिशन एक नाम से एक अलग चैप्टर आएगा, उसमें इसके इस सब की चर्चा की जाएगी। एंजाइम ये कोलाइडी प्रोटीन से मिलकर बने होते हैं। harmones इनका आणविक भार कम होता है, जबकि एंजाइम का आणविक भार अधिक होता है। इनका कम होता है, उनका अधिक होता है। harmones जो है रासायनिक क्रियाओं के पश्चात विघटित हो जाते हैं, अर्थात पुनः उपयोग में नहीं आते हैं। रसा ये क्योंकि ये ब्लड में जाते हैं और ब्लड में जाते हैं तो जो भी कार्य करना होता है वहाँ कार्य हो जाता है, बाकी कोशिका अपना उत्सर्जन ब्लड में डाल देती है तो ब्लड छनने के लिए चला जाता है, जिसको सर्कुलेटरी सिस्टम हम लोग पढ़ चुके हैं। तो उसके बाद इसका उपयोग खत्म हो जाता है harmones का, क्योंकि ये तुरंत बनते हैं ना, जब जरूरत पड़ती है तुरंत बनते हैं। एंजाइम पहले से बनकर स्टोर किए जाते हैं, तो इसे ये रासायनिक क्रियाओं के पश्चात शेष रहते हैं, और जो शेष रहते हैं वहाँ स्टोर रहते हैं। हमने बताया ये पहले से स्टोर रहते हैं, तो स्टोर रहते हैं जिनकी जितना जरूरत होती है उतना जाते हैं, बाकी शेष उसमें स्टोर रहता है। तो इसके लिए इसका पुनः उपयोग संभव है।
harmones अंतःस्रावी ग्रंथियां द्वारा बनती है और एंजाइम्स बहिस्रावी ग्रंथियों द्वारा बनती है, अभी पीछे भी दिखे। इसका स्राव यानी कि harmones का स्राव केवल आवश्यकता पड़ने पर ही होता है, जब जरूरत पड़ती है पड़ती है तो harmones रिलीज होता है। जबकि एंजाइम जो है पहले से ही बना रहता है और स्टोर करके रखा जाता है, स्टोर करके ग्रंथियां रख देती है, एंजाइम्स को पहले से बना लेती है। एग्जाम्पल है harmones का एपिनेफ्रिन, ऑक्सीटोसिन, मेलाटोनिन इत्यादि। एंजाइम के एग्जाम्पल है लार, दूध, पसीना इत्यादि। आगे देखेंगे इसके बारे में हम लोग अभी। harmones रासायनिक संदेशवाहक होते हैं। रासायनिक संदेशवाहक का मतलब कि हम लोग न्यूरन हम लोग नर्वस सिस्टम को पढ़ चुके हैं, तंत्रिका तंत्र को पढ़ चुके हैं, जिसमें मस्तिष्क के बारे में अध्ययन किया जाता है। तो मस्तिष्क तंत्रिका तंत्र में हम लोग बताए थे कि ऐसे कुछ एंजाइम harmones होते हैं जो तंत्रिका के आवेग यानी कि जो सूचनाओं की गति होती है उसको बढ़ा देते हैं, जिन्हें न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं। कुछ ऐसे भी harmones होते हैं जो उनकी गति को कम कर देते हैं, जिन्हें न्यूरो इनहिबिटर्स बोलते हैं। वहाँ पर पढ़े थे हम लोग। या तो ये रासायनिक सूचनाओं की गति, ये ये जो harmones हैं सूचनाओं की गति को कम या अधिक भी करते हैं, तो इसे रासायनिक संदेशवाहक भी बोल सकते हैं। रासायनिक संगठन के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, अमीनो अम्ल व्युत्पन्न harmones, पेप्टाइड harmones और स्टेरॉयड harmones. ये तीन प्रकार के होते हैं। अमीनो अम्ल व्युत्पन्न harmones, ये अमीनो अम्ल से बने होते हैं, नाम ही है अमीनो अम्ल। पेप्टाइड harmones, ये भी अमीनो अम्ल से बनते हैं, लेकिन एक अमीनो अम्ल से नहीं बनते हैं। तीन से लेकर दो सौ की संख्या में जब अमीनो अम्ल एक साथ जोड़ते हैं तो पेप्टाइड harmones बनता है। स्टेरॉयड harmones, ये स्टेरॉयड व्युत्पन्न वसा से निर्मित होते हैं। वसा क्या होती है? फैट या लिपिड। इसके बारे में हम लोग फूड एंड न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, वहां आएगा। फिलहाल जानिए कि स्टेरॉयड harmones जो है व्युत्पन्न वसा से ही बनता है। अमीनो अम्ल व्युत्पन्न harmones, पेप्टाइड harmones और स्टेरॉयड harmones, ये कौन कौन से harmones हैं इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। अमीनो अम्ल व्युत्पन्न harmones हैं एपिनेफ्रिन, नॉरएपिनेफ्रिन, थायरॉक्सिन या टायरोसिन, मेलेटोनिन, सेरोटोनिन। ये यानी कि जिनके अंत में इन प्रत्यय आता है, जिनके अंत में प्रत्यय आता है इन, यानी कि लास्ट में इन है, जैसे एपिनेफ्रिन लास्ट में इन है, नार एपिनेफ्रिन लास्ट में इन है, थायरॉक्सिन लास्ट में इन है, इस यहाँ भी टायरोसिन लास्ट में इन प्रत्यय है, मेलेटोनिन इन प्रत्यय लास्ट में, सीरोटोनिन इसमें भी लास्ट में इन प्रत्यय। तो जहां भी लास्ट में इन प्रत्यय आता है वो अमीनो अम्ल व्युत्पन्न harmones होते हैं। अमीनो अमीनो जो होता है, कचहरी में एक अमीन होता है, जानते होंगे आप, अमीन का पुष्ट होता है। तो अमीन अमीन से आप याद कर सकते हैं, अगर अमीनो को अमीन कहें तो यहाँ भी इन प्रत्यय है, इन प्रत्यय यहाँ भी है, अमीनो अम्ल में इन प्रत्यय है। तो इन प्रत्यय यानी कि जो भी हार्मोन्स इन प्रत्यय से बने हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं, अमीनो अम्ल व्युत्पन्न हार्मोन्स के अंतर्गत। एक इसका अपवाद है ऑक्सीटोसिन, ये अपवाद है। ऑक्सीटोसिन पेप्टाइड हार्मोन्स में आते हैं। Oxytocin ADH, TSH, STH, FSH, LH, ये सब हार्मोन्स पेप्टाइड हार्मोन्स के उदाहरण हैं। सबको पढ़ेंगे बारी बारी से अभी। स्टेरॉइड हार्मोन्स कौन से होते हैं? जिसके अंत में आन प्रत्यय आता है। आन प्रत्यय जिनके अंत में आता है स्टेरॉइड, राइड, राइड में भी आ आया है, तो जिसके अंत में आन प्रत्यय आया वो स्टेरॉइड हार्मोन्स के उदाहरण, जैसे टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, कॉर्टिसोल, कॉर्टिकोस्टेरॉन, ये सब प्रत्यय जिनके अंत जो जो आन प्रत्यय से मिलकर बने हैं वो स्टेरॉइड हार्मोन्स हैं। जो इन प्रत्यय से मिलकर बने हैं वो अमीनो अम्ल व्युत्पन्न हार्मोन्स है, और बाकी जो ये बचे वो पेप्टाइड हार्मोन्स है। नेक्स्ट एपिसोड में देखते हैं, सॉरी नेक्स्ट एपिसोड में नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड में अंतःस्रावी ग्रंथियां और बहिःस्रावी ग्रंथियों के बारे में हमने बताया। अंतःस्रावी ग्रंथियां हार्मोन्स रिलीज करती हैं और बहिःस्रावी ग्रंथियां एंजाइम्स रिलीज करती हैं। अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं हाइपोथैलेमस, पीयूष और पिनियल का, ये तीनों मस्तिष्क में होती हैं। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क का एक भाग भी है, इसे हम लोग नर्वस सिस्टम में पढ़े भी थे। मस्तिष्क के तीन भाग होते थे, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्चिम मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क के तीन भाग होते थे, पुनः वो घ्राणपिंड, प्रमस्तिष्क और डाइंसेफिलान। प्रमस्तिष्क के चार पार्ट, चार लोब होते थे उसमें, frontal frontal lobe, parietal lobe, occipital lobe और टेम्पोरल लोब, ये चार लोब होते थे अग्र मस्तिष्क के। उसके बाद डाइंसेफिलान में एपिथैलेमस, थैलेमस और हाइपोथैलेमस तीन भाग थे। तो मध्य मस्तिष्क में कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना और सेरेब्रल पेंडुकल। उसके बाद पश्चिम मस्तिष्क के पुनः तीन भाग थे, पोन्स, सेरेबेलम और मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये तीन भाग थे। तो इस प्रकार से मस्तिष्क को हम लोग पढ़ चुके हैं। आप अगर नहीं नहीं देखा आपने तो पीछे जाकर नर्वस सिस्टम को देख सकते हैं। यहाँ हम ग्रंथियों के बारे में पढ़ रहे हैं तो हाइपोथैलेमस, पीयूष और पीनियल का है। हाइपोथैलेमस मस्तिष्क का भाग है, लेकिन वहां से हार्मोन्स रिलीज कर होता है, इसलिए इसे हम ग्रंथि बोलेंगे। अभी हमने बताया कि जो भी अंग अगर हार्मोन्स अथवा एंजाइम रिलीज करता है तो उसे ग्रंथि बोलेंगे, सीधी सी बात है। तो हाइपोथैलेमस, पीयूष और पीनियल का तीनों मस्तिष्क में होता है। थायराइड और पैराथायराइड गले में होता है। थाइमस सीने में होता है। अधिवृक्क एड्रिनल ग्रंथि वृक्क किडनी के ऊपर होती है। वृक्क का मतलब होता है किडनी, एड्रिनल का मतलब एड्रिनल रीनल, जहां भी कोई शब्द आए रीनल, इंग्लिश में रीनल तो साइंस में रीनल का मतलब किडनी होता है वृक्क।
तो एड्रीनल में रीनल शब्द आया है, रीनल यहाँ से आया है, तो रीनल का मतलब होता है किडनी ब्रिक, और ब्रिक का सीधा सा मतलब होता है किडनी, तो ये किडनी के ऊपर होती है। अग्नाशय पेंक्रियाज उदर गुहा में होती है अग्नाशय। लैंगिक जनन ग्रंथि गोनाड्स आंतों के नीचे होती है, आपको जान पता होगा। ये अंतःस्रावी ग्रंथि है, ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी तो ये थायराइड होगी, और सबसे छोटी अंतःस्रावी तो पीनियल होगी। हम अंतःस्रावी की बात कर रहे हैं अभी, याद कैसे करेंगे? पीनियल में बार बार छोटी की मात्रा आ रही है, पी प में छोटी की, न में छोटी की, यानी कि पीनियल में बार बार छोटी की मात्रा आ रही है, तो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी पीनियल। और थायराइड में बार बार यहाँ भी यहाँ भी आ की मात्रा आती है, और आ को दीर्घ स्वर बोलते हैं ना, आ बड़ी बड़ा उसको दीर्घ स्वर बोलते हैं, तो यहाँ पर बार बार दीर्घ आ रहा है, तो इसलिए इसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी। तो सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी थायराइड, सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होगी पीनियल। बहिस्रावी ग्रंथि हमने बताया जहां से जूस बनता है, अर्थात एंजाइम जहां से बनता है उसे बहिस्रावी ग्रंथि बोलते हैं। लारी ग्रंथि, सलाइवरी ग्लैंड, सलाइवा का मतलब होता है, सलाइवा का मतलब होता है लार, तो जहां से लार बनता है ये कहाँ होगी? माउथ मुंह में होगी। यकृत ग्रंथि, यकृत लीवर ग्लैंड्स, लीवर भी जूस बनाती है, जैसे बिलीरुबिन पिगमेंट, बिलीवर्डिन पिगमेंट और बहुत सारे जूस बनाती हैं, आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। अमाशय ग्रंथि, अमाशय मतलब होता है पेट, इनसे बोलते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। गैस कहाँ बनता है? पेट में बनता है ना, किसी को गैस की प्रॉब्लम होती है तो गैस पेट में बनता है, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड अमाशय ग्रंथि को बोलेंगे। अग्नाशय ग्रंथि, पेंक्रियाज ग्लैंड्स, अग्नाशय ग्रंथि यहाँ भी आया है, ये अग्नाशय ग्रंथि और अग्नाशय ग्रंथि यहाँ भी आया है, तो दोनों जगह कैसे आ गया? क्योंकि कुछ ऐसी ग्रंथियां हैं जो harmones भी बनाती हैं, एंजाइम भी बनाती हैं, उन्हें मिश्र ग्रंथि कहते हैं। तो अग्नाशय ग्रंथि harmones भी बनाती हैं, इसलिए अंतःस्रावी में भी आएंगी, ये एंजाइम भी बनाती है इसलिए बहिस्रावी में भी आएगी। आंसू ग्रंथि, लैक्राइमल ग्लैंड्स, लैक्राइम का मतलब आंसू होता है, तो लैक्राइमल ग्लैंड्स आंसू का निर्माण करेगी, आंख में होगी। स्तन ग्रंथि, मैमरी ग्लैंड्स, ये दूध का निर्माण करेगी, तो स्तन ग्रंथि सीने पर होगी लड़कियों के। पसीना ग्रंथि, स्वीटिंग ग्लैंड्स, पसीना ग्रंथि ये त्वचा में होती है, स्वीट मतलब पसीना, तो स्वीटिंग ग्लैंड्स त्वचा में होती है, पसीना का निर्माण करती है। तो ये सब क्या है? ये बहिस्रावी ग्रंथियां हैं, सभी सब एक सब जो है जूस का निर्माण कर रही है, जैसे एंजाइम बोलते हैं, एंजाइम का निर्माण कर रही हैं। इन्हें।
बहिस्रावी ग्रंथि बोलते हैं। सबसे बड़ी बहिस्रावी, यहाँ हम लोग पढ़े थे सबसे बड़ी अंतःस्रावी थायराइड और सबसे छोटी अंतःस्रावी पीनियल। यहाँ हम पढ़ रहे हैं सबसे बड़ी अंत बहिस्रावी यकृत ग्रंथि। यकृत सबसे भारी अंग होता है ना शरीर का, इसलिए यकृत ग्रंथि सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि है। सबसे छोटी बहिस्रावी ग्रंथि होगी आंसू ग्रंथि। आंसू जब आप रोते हैं छोटे छोटे टुकड़ों में गिरता है ना आंसू, छोटे छोटे बूंदों के रूप में गिरता है आंसू, तो इसलिए सबसे छोटी बहिस्रावी ग्रंथि होगी आंसू। और आंसू शरीर से बाहर गिरता है, आंसू जो है शरीर से बाहर गिरता है, तो ये बहिस्रावी ग्रंथि होगी। तो सबसे छोटी बहिस्रावी, यहाँ से आप याद कर सकते हैं, सबसे छोटी बहिस्रावी आंसू हो गई। और यकृत जो है सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि हो जाएगी। अब छोटी बड़ी का कॉन्सेप्ट न लिया जाए और कहा जाए कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि बताओ और मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि बताओ, छोटी बड़ी का कॉन्सेप्ट ना आए बीच, सॉरी अंतःस्रावी या बहिस्रावी का कॉन्सेप्ट ना आए बीच में, तो क्या बताएंगे? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होगी यकृत ग्रंथि, लीवर, यही वाली सबसे बड़ी जो बहिस्रावी है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी है। और मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि पीनियल ग्रंथि, यही वाली छोटी वाली, सबसे छोटी अंतःस्रावी जो है वो पूरे मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी भी है। पीयूष को भी कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा, लेकिन पीयूष दूसरी सबसे छोटी होती है, ये सबसे छोटी पीनियल ही होती है। हाइपोथैलेमस, अब सभी ग्रंथियों को हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे। हम लोग पढ़ रहे हैं अंतःस्रावी तंत्र, endocrine system, तो इन्हीं सभी, इन सब ग्रंथियों को बारी बारी से देखेंगे, इनसे कौन सा harmones बनता है, वो harmones क्या करता है हमारे शरीर में, इन सब के बारे में देखेंगे। इसको हम लोग नहीं देखेंगे, ये अभी हम लोग बहिस्रावी ग्रंथि को नहीं देखेंगे, क्योंकि बहिस्रावी ग्रंथि ये पाचन में निर्माण करता है। ये क्या करता है? ये पाचन में सहयोग करता है, डाइजेशन में। तो डाइजेस्टिव सिस्टम एक आएगा, पाचन तंत्र आएगा, तो पाचन तंत्र में ऑटोमेटिक ग्रंथि आ जाएंगी, तो वहां पर ऑटोमेटिक पढ़ लेंगे इसको। इसीलिए इसे पाचक ग्रंथियां भी बोलते हैं, पाचक ग्रंथियां। तो पाचक ग्रंथियां अंतःस्रावी नहीं होती है, बहिस्रावी प्रकार की होती हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी ग्रंथि है पाचक ग्रंथियां होती है, तो बहिस्रावी ग्रंथियां पाचक ग्रंथियां होती हैं। आएगा वहां डाइजेस्टिव सिस्टम में, पाचन तंत्र में। नेक्स्ट देखते हैं हाइपोथैलेमस ग्रंथि, हाइपोथैलेमस ग्लैंड्स। यह कुछ उपापचयी क्रियाओं और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की अन्य गतिविधियों को नियमित करने के लिए जिम्मेदार है। हमने तंत्रिका तंत्र पढ़ा था, तो उसमें पढ़ा था स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। स्वायत्त तंत्रिका तंत्र मतलब जो स्वतः होता है, जैसे दिल का धड़कना, ब्लड सर्कुलेशन, सांस का आना जाना इत्यादि सब स्वतः होता है, अपने आप होता है, हम लोगों का कंट्रोल नहीं है। इसे अनैच्छिक क्रिया भी कहते हैं, अनैच्छिक क्रिया। या तो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र क्या करता है? अनैच्छिक क्रियाओं का निर्माण करता है। अनैच्छिक क्रियाओं का मतलब कि जो हमारी इच्छा के अनुसार नहीं चलती है, अपने आप चलती है, उसका नियंत्रण करता है। हम लोग इसको तंत्रिका तंत्र में पढ़ चुके हैं।
तो हाइपोथैलेमस क्या करता है? कुछ उपापचयी क्रियाओं तथा स्वायत्त तंत्रिका तंत्र की गति अन्य गतिविधियों को नियमित करने के लिए ये जिम्मेदार है हाइपोथैलेमस। क्योंकि हमने बताया था ये मस्तिष्क का भी भाग है ना, वहां देखना अगर आपने नहीं देखा है तो। या कुछ न्यूरो harmones, न्यूरो harmones को संश्लेषित स्रावित करता है। न्यूरो harmones का मतलब जो न्यूरॉन्स की गति को बढ़ा देता है, यानी कि जो आवेगों की गति, इंपल्स की गति को बढ़ा देता है, उसे न्यूरो harmones बोलते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर भी बोल सकते हैं। या पीयूष ग्रंथि से harmones के स्राव को उत्तेजित या बाधित करते हैं। आगे अभी अगला हम लोग देखेंगे कि पीयूष ग्रंथि है जो हाइपोथैलेमस को छोड़कर बाकी सभी ग्रंथियों को, जितने भी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों को पीयूष कंट्रोल करती है। कैसे कंट्रोल करती है अभी हम लोग देखेंगे। तो इसलिए पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि बोलते हैं, मास्टर ग्रंथि, मास्टर ग्लैंड्स बोलते हैं। और पीयूष को खुद कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस। तो जो मास्टर को कंट्रोल करेगा उसे हेड मास्टर बोलेंगे, तो इसलिए हाइपोथैलेमस को हेड मास्टर ग्लैंड्स बोलते हैं। यह शारीरिक तापमान का नियमन करती है। हाइपोथैलेमस जो है शारीरिक तापमान का नियंत्रण कर, टेम्परेचर का नियंत्रण करती है, भावनाओं का नियंत्रण करती है, क्रोध, शांति, भूख, प्रेम, भूख, प्यास। आप किसी को गर्ल्स गर्ल्स कॉलेज के बाहर जाएंगे और ताड़ेंगे तो आपके मैंडिबल जब थप्पड़ पड़ेगा तो कौन सा टूटेगा? आपका हाइपोथैलेमस ही टूटेगा। और हाइपोथैलेमस के बारे में हम लोग मस्तिष्क वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, तंत्रिका तंत्र पढ़ चुके हैं। आप इसके बारे में डिटेल्स जानने के लिए वहां जाकर देख सकते हैं। ये था हाइपोथैलेमस का पार्ट है। ये पीयूष ग्रंथि, pituitary glands, पीयूष ग्रंथि pituitary glands, ये मटर के दाने के आकार की ग्रंथि होती है। छोटी छोटी मटर के दाने के आकार की ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत छोटी सी ग्रंथि है। दूसरी सबसे छोटी ग्रंथि है, हमने बताया अभी, मास्टर ग्रंथि से बोलते हैं क्योंकि अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों का नियंत्रण करती है यह ग्रंथि, इसीलिए इसे मास्टर ग्रंथि बोलते हैं। नियंत्रण कैसे करती है? ये कुछ harmones रिलीज करती हैं, अलग अलग प्रकार के harmones रिलीज करती हैं। वो harmones जो होते हैं किसी काम के नहीं होते, सिर्फ एक ही काम करते हैं, सभी ग्रंथियों के पास जाते हैं, जिस ग्रंथि के लिए वो होते हैं ग्रंथियों के पास जाते हैं और ग्रंथियों को पिन मारते हैं, <laughs> उसमें अंगुली करते हैं कि चल अपना काम कर, उठ जा, अपना काम कर, अपना काम कर। तो इसलिए बाकी कुछ काम वो नहीं करते, सिर्फ ग्रंथियों को एक्टिवेट करते हैं और सभी ग्रंथियों को एक्टिवेट करने के लिए harmones रिलीज करती है, इसीलिए इसे मास्टर ग्रंथि बोलते हैं पीयूष ग्रंथि को। ये ग्रंथि स्वयं हाइपोथैलेमस ग्रंथि के नियंत्रण में रहती है, इसीलिए हाइपोथैलेमस को मास्टर ग्लैंड, हेड मास्टर ग्लैंड बोलते हैं। अभी हम लोग पिछले स्लाइड में देखें, पीयूष ग्रंथि के तीन पालियों होती है, तीन पालियों में पीयूष ग्रंथि बटी होती है। आप यहाँ देख सकते हैं एंटेरियर लोब, पोस्टीरियर लोब और ये कहाँ गया?
इसमें मिडिल वाला लोब नहीं दिखाया गया है क्योंकि मिडिल वाला लोब जो है कि सामान्यतः मानव में विकसित नहीं होता है, इसीलिए नहीं दिखाया गया है। अग्रपाली तीन पालियों में बटा होता है पीयूष ग्रंथि। अग्रपाली एंटेरियर लोब, मध्यपाली मिडिल लोब और पश्चपाली पोस्टीरियर लोब। अग्रपाली से S T H, prolactin hormones, T S H, A C T H, gonadotropic hormones, F S H, M L H, metabolic hormone, luteotropic hormones, ये सब अग्रपाली से निकलते हैं, अग्रपाली से harmones रिलीज होते हैं। सब अब नाम टेढ़ा टेढ़ा आपको लग रहा होगा, अभी सब याद हो जाएगा, कोई भी टेढ़ा टेढ़ा नहीं लगेगा क्योंकि सब रिलेट्स करते हैं एक दूसरे से। मध्य पाली से एम एस एच हार्मोन निकलता है केवल, एम से मिडिल, तो मिडिल लोब से एम एस एच harmones निकलता है। पश्च पाली पोस्टीरियर लोब से ऑक्सीटोसिन और ए डी एच हार्मोन निकलता है। ऑक्सीटोसिन आप जानते होंगे, दुधारू पशुओं में जब दूध नहीं देते तो ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन इंजेक्शन दिया जाता है दूध देने के लिए, तो ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन देकर फिर दूध कहाँ से निकालते हैं? थन से। थन कहाँ लगा होता है? पीछे लगा होता है, तो पीछे से निकालते हैं, तो पोस्टीरियर लोब से ऑक्सीटोसिन और एडीएच harmones पाया जाता है। इनका निर्माण हाइपोथैलेमस में हुआ होता है। दरअसल कई जंतुओं में पश्च पा, पश्च पाली जो होती है, पोस्टीरियर लोब जो होती है, वो उसका विकास नहीं हुआ होता है, और विकास नहीं हुआ होता इसलिए ये harmones जो है हाइपोथैलेमस में बनते हैं, वहां से यहाँ आते हैं। अब देखते हैं somatotropic hormone. Somatotropic hormone S T H, somatotropic hormone, somatotropic hormone बोलते हैं। ट्रॉपिक शब्द जहां भी आए, ट्रॉपिक्स का मतलब होता है उत्ते, उत्तेजित करना किसी को। ये वृद्धि harmones है, सोमेट का मतलब वृद्धि होता है, ये ग्रोथ harmones होता, होता है। कई शब्द आते हैं, हमने कई बार बताया आपको, हाइपर शब्द, एक हाइपो शब्द आ जाता है और एक हाइपर शब्द आता है। हाइपर का मतलब होता है अधिक और हाइपो का मतलब होता है कम, निम्न। तो अगर हाइपो हाइपोसेक्रेशन हो जाए, मतलब कि कम स्रावण हो जाए, जितना चाहिए उससे भी कम ये harmones निकले, तो क्या होगा? बौनापन होगा, यानी कि लंबाई नहीं बढ़ेगी, क्योंकि लंबाई बढ़ाने वाला harmones है ना, तो लंबाई नहीं बढ़ेगी, इसे मिजेट्स बोलेंगे या नैनेज बोलेंगे या इटिलियोसिस बोलेंगे। हाइपर सेक्रेशन अगर हो जाए तो इससे भीमकायता, अतिकायता, जैनाटिज्म बोलते हैं, ऐसा होता है। भीमकायता मत काय मतलब काया, शरीर, भीम भीम जैसे शरीर, बहुत बड़ा शरीर हो जाए। अतिकायता मतलब मतलब अधिक, कायता मतलब शरीर, काया मतलब शरीर, तो अतिकायता शरीर बहुत बड़ी हो जाए, यानी कि एक वृद्धि harmones है तो बहुत ज़्यादा बड़ा कर देगा अगर ज़्यादा मात्रा में निकलेगा तो। ये हमारी सेल्स में प्रोटीन संश्लेषण को बढ़ाकर अस्थियों में वृद्धि को प्रेरित करता है ये harmones.
एक्रोमिगेली और काइफोसिस, दो शब्द आपको मिलते हैं, एक्रोमिगेली और काइफोसिस। इस चैप्टर को थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना होगा, नहीं तो आपको बोरिंग लग सकता है इस चैप्टर, क्योंकि इसमें ऐसे आपको अनजाने अनजाने शब्द मिलेंगे। एक्रोमिगेली और काइफोसिस, हमने बताया सिस का मतलब होता है, कई बार बता चुका हूँ मैं, सिस का मतलब होता है किसी चीज़ की अधिकता। जब खाने में आप मिर्चा डाल देते हैं, अधिक मात्रा में मिर्चा डाल देते हैं, तो आपको तीखा लगने लगता है, तो सिस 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 करने लगते हैं। तो किसी चीज़ की अधिकता सिस को व्यक्त करता है, सिस किसी चीज़ की अधिकता को व्यक्त करता है। तो एक्रोमिगेली क्या है? वृद्धि अवस्था पूरी हो जाने के बाद, वृद्धि अवस्था मतलब कि बीस बाईस की उम्र तक जितना बढ़ना होता है बच्चे को बढ़ जाते हैं, उसके बाद लंबाई में वृद्धि तो होती नहीं है। तो वृद्धि अवस्था पूरी हो जाने के बाद इस harmones के अतिस्रावण से शारीरिक वृद्धि तो होती है। वृद्धिवस्था पूरी हो गया, वृद्धावस्था नहीं है, ध्यान देंगे, वृद्धिवस्था है, यानी कि जब तक आपको बढ़ना है बीस साल, बाईस बाईस साल, तेईस साल, पच्चीस साल, जब तक बढ़ना है बढ़ गया, उसके बाद अगर ये harmones रिलीज होगा तो उस समय लंबाई तो बढ़ेगी नहीं, लंबाई तो बढ़ेगी नहीं, क्योंकि लंबाई तो जितना बढ़नी बढ़ गई, तो अब क्या होगा, ये harmones पता चलेगा कि कोई सर ही बड़ा कर दिया, किसी का हाथ ही बड़ा कर दिया, कानून का हाथ बना दिया, एक हाथ छोटा हो गया, एक हाथ लंबा हो गया, किसी का पैर एक थोड़ा सा बढ़ गया तो लंगड़ा का टाइप का ऐसे चलने लग गया। तो इस प्रकार से, इस प्रकार से उत्पन्न में समस्याएं होती है कि कोई भी चीज़ कहीं से बढ़ा देता है वृद्धि अवस्था पूरी हो जाने के बाद, लेकिन अनुपातिक नहीं होता है। अभी बताया मैंने, अनुपातिक नहीं होता है, कहने का मतलब कि अगर दोनों हाथ बढ़े तो ठीक है, दोनों पैर बढ़े तो ठीक है, लेकिन एक बढ़ गया नहीं बढ़ा तो लंगड़ाने लगेगा ऐसे ना, इसलिए तो इसी को बोलते हैं अनुपातिक नहीं होता है। इसलिए जब तक वृद्धि अवस्था चल रही है आपका, लंबाई बढ़ रही है, तब तक तो ये निकले तो ठीक है, उसके बाद निकले तो समस्याएं भी पैदा करता है। जैसे चेहरे की अस्थियों में वृद्धि, हाथों की लंबाई वृद्धि, पैरों की लंबाई में छोटी वृद्धि है, हमने बताया अभी। काइफोसिस, कभी कभी वृद्धि harmones के अतिस्रावण से रीढ़ की हड्डी की लंबाई में अधिक वृद्धि होकर मुड़ने लगती है, जिससे कुबड़ का विकास हो जाता है। आपके ये जो <clears throat> वर्टिब्रल कॉलम है, जिसको हम लोग पढ़ चुके हैं स्केलेटल सिस्टम में, तो वर्टिकल वर्टिब्रल कॉलम तो दोनों साइड से जुड़ी रहती है ना, तो अगर ये वर्टिब्रल कॉलम है और ये दोनों साइड से जुड़ी है, दोनों साइड से जुड़ी है और इसमें कोई वृद्धि नहीं हो रही है, सिर्फ इसमें वृद्धि हो रही है, तो क्या होगा, ये मुड़ जाएगा, और मुड़ जाएगा तो कुबड़ का विकास हो जाएगा। इसे ही बोलते हैं काइफोसिस। थायराइड प्रेरक T S H, T S H hormones का मतलब होता है थायराइड प्रेरक hormones, thyroid stimulated hormones, thyroid stimulated hormones, thyroid प्रेरक harmones. ये थायरोट्रापिन भी बोलते हैं, हमने बताया ट्रापिन जहाँ शब्द भी, शब्द जहाँ ट्रापिन देखें तो ट्रापिन का मतलब ये होता है प्रेरक, किसी को प्रेरित करना।
ये थायराइड ग्रंथि की क्रियाशीलता को प्रभावित करता है। इसमें आयोडीन के अवशोषण को बढ़ाता है। इसके फलस्वरूप थायराइड ग्रंथि के T three T four hormones का संश्लेषण होता है। T three T four hormones thyroid ग्रंथि से निकलता है। इसके बारे में अभी नहीं पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे आगे स्लाइड में थायराइड ग्रंथि के बारे में, क्योंकि अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, टी एस एच harmones. और जितने भी harmones पढ़ रहे हैं वो पीयूष ग्रंथि के अग्रभाग से, इंटीरियर लोब से निकले हुए हैं। और वो क्या करते हैं, किसी को हमने बताया वो कुछ काम नहीं करते हैं, वो सिर्फ जाकर दूसरे ग्रंथियों को पिन चुभाते हैं कि चल भाई अपना काम कर, उंगली करते रहते, चल अपना काम कर, अपना काम कर। तो पीयूष ग्रंथि में एक ही harmones है, S T H hormones, somatotropin hormones, जो कुछ काम करता है। क्या काम करता है? लंबाई बढ़ाने का काम करता है, यानी कि वृद्धि harmones है, ग्रोथ harmones है, ग्रोथ का काम करता है। बाकी सभी harmones जो है किसी अन्य ग्रंथियों को स्टिमुलेट करते हैं, एक्टिवेट करते हैं, अन्य कोई काम नहीं करते हैं। तो ये टी एस एच हार्मोन क्या है? थायराइड प्रेरक, यानी कि थायराइड ग्रंथि को प्रेरणा देगा, थायराइड ग्रंथि को एक्टिवेट करेगा। A C T H hormone, A C T H का मतलब होता है adreno corticotropic hormone, adreno corticotropic hormone. Adreno मतलब कि एड्रीनल ग्रंथि, कार्टिको मतलब उसके कार्टिक वाले भाग से, एड्रीनल ग्रंथि के उसके कार्टिक भाग भाग से उसको प्रेरित करता है। ये harmones एड्रीनल अधिवृक्क, एड्रीनल का मतलब अधिवृक्क ग्रंथि, यानी जो किडनी के ऊपर होती है वो ग्रंथि कि कार्टेक्स वाले भाग से harmones के स्रावण को प्रेरित करता है। हमने बताया नाम में इसका लिखा है ना सीटीएच, एड्रीनोकार्टिकोट्रॉपिक harmones, यानी कि एड्रीनल ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि जिसे बोलते हैं, उसका कार्टेक्स वाला भाग को ट्रॉपिक यानी कि स्टिमुलेट करता है, प्रेरित करता है। चल भाई अपना काम कर, अपना harmones निकाला था नहीं निकाल, जो पूछिए। तो नेक्स्ट है गोनेडोट्रॉपिक harmones, जीटीएच भी से बोलते हैं, गोनेडोट्रॉपिक harmones को जीटीएच भी बोलते हैं। तो जीटीएच या गोनेडोट्रॉपिक harmones क्या करता है? ये एफएसएच तथा एलएच harmones को सक्रिय करता है। एफएसएच और एलएच harmones को सक्रिय करता है, दो harmones को सक्रिय करता है, एफएसएच को और एलएच को। ये कहाँ मिलते हैं? ये मिलते हैं लैंगिक जनन ग्रंथि में। तो ये सीधा सीधा कहें तो जीटीएच harmones क्या करता है? लैंगिक जनन ग्रंथि को सक्रिय करता है, लैंगिक जनन ग्रंथि इसको सक्रिय करता है। हमने बताया एसटीएच हार्मोन, वृद्धि वाले harmones को छोड़कर बाकी सभी harmones जो है जो पीयूष से निकलते हैं वो सब किसी न किसी ग्रंथि को सक्रिय करते हैं, बाकी कुछ काम नहीं करते हैं। तो ये इसका काम नहीं है, ये दोनों जो नीचे है इसका काम नहीं है, इसलिए इसको अभी नहीं बता रहे हैं, अगले सेशन में बता रहे हैं, आगे बता रहे हैं। नेक्स्ट है मेटाबॉलिक हार्मोन। मेटाबॉलिक क्या है? मेटाबॉलिक उपापचयी का इंग्लिश शब्द होता है मेटाबॉलिक, उपापचय का इंग्लिश शब्द होता है मेटाबॉलिक। तो मेटाबॉलिक हार्मोन क्या करेगा? उपापचयी क्रियाओं से संबंधित हार्मोन है, ये उपापचयी क्रियाओं को स्टिमुलेट करेगा, एक्टिवेट करेगा।
Luteotropic harmones, luteotropic harmones, luteotropic का मतलब कि ये ल्यूटिक ट्रॉपिक मतलब किसी को स्टिमुलेट करना harmones, यानी कि इसको हार्मोन एक्टिवेट करने वाला harmones है, ल्यूटियम्स को एक्टिवेट करने वाला harmones है। इसे मेमोट्रापिन harmones भी बोलते हैं, मातृत्व harmones भी बोलते हैं, लैक्टोजेनिक जेनिक harmones भी बोलते हैं। लैक्टोजेनिक, जेनिक का मतलब है, जेनेसिस का मतलब होता है किसी चीज का उत्पादन करना, पोएसिस और जेनेसिस दोनों का मतलब होता है किसी चीज का उत्पादन अथवा निर्माण करना, कई बार बता चुका हूं मैं। और लैक्टो का मतलब दूध होता है, यानी कि दूध का उत्पादन करने वाला harmones रिलीज करेगा ये। ये harmones यानी कि ल्यूटियोट्रॉपिक harmones एलटीएच, ये harmones गर्भा-, गर्भावस्था के दौरान मादाओं के स्तन ग्रंथियों के विकास को प्रेरित करता है, जिससे दुग्ध निर्माण होता है। और दुग्ध निर्माण को लैक्टोजेनेसिस बोल सकते हैं, क्योंकि हमने अभी बताया कि जेनेसिस का मतलब होता है अथवा पोएसिस का मतलब होता है किसी चीज़ का निर्माण करना, और लैक्ट का मतलब होता है दूध। लैक्ट शब्द जहां भी देखे साइंस में उसका मतलब होता है दूध, दूध से संबंधित उसका कोई मतलब होगा। तो लैक्टोजेनेसिस का क्या मतलब हुआ? दूध का निर्माण करना। तो ल्यूटोट्रॉपिक हार्मोन क्या करेगा? ऐसे harmones रिलीज करेगा जिससे दूध का निर्माण होता है। ये खुद दूध का निर्माण नहीं करेगा, ये harmones ये एक harmones रिलीज करे, एक harmones को एक्टिवेट करेगा, जो harmones निकलेगा वो दूध का निर्माण करेगा। मिलेस, मिलेनोसाइट्स प्रेरक हार्मोन एमएसएच, हमने बताया, ये अभी तक जो बता रहे थे वो पीयूष ग्रंथि के इंटीरियर लोब से, अग्रभाग से निकले हुए हैं, अ-, अग्र लोब से। मिलेस एमएसएच जो है मिडिल लोब से निकला हुआ है ना, एमएसएच का निर्माण मिडिल लोब से होता है। ये मिलेनोट्रापिन harmones है, मिलेनोट्रापिन harmones मनुष्य में ये harmones मेलेनोसाइट्स के विकास को प्रेरित करता है। कुछ उभयचर जीवों में की त्वचा में वर्णक पिगमेंट्स एक समान वितरण का कार्य करता है। मेलेनोसाइट्स का मतलब होता है वर्णक, मेलेनोसाइट्स का मतलब है वर्णक का निर्माण, यानी कि वर्णक को प्रेरित करता है ये कौन सा? मेलेनोसाइट्स harmones. नाम पर ही है मेलेनोसाइट का मतलब वही तो वर्णक। थोड़ी बहुत टेक्निकल चीज़ों को अर्थ थोड़ा सा आपको जानना पड़ेगा। जहाँ जहाँ टेक्निकल चीज़ें, अम, बता रहे हैं, टेक्निकल वर्ड्स, उन शब्द को एक अलग जगह इकट्ठा कर लीजिए, उनका मतलब लिख लीजिए कि साइंस में उसका मतलब क्या होता है। जैसे जेनेसिस, पोएसिस, सेस इत्यादि शब्द, अ, पीनिया इत्यादि बहुत सारे हम वर्ड हम बता चुके हैं। हाइपर, हाइपो। मनुष्य में harmones अग्रपाली से ही स्रावित होता है। ये मिलेनोसाइट यानी कि एमएसएच harmones अग्रपाली से स्रावित होता है, क्योंकि मनुष्यों में म-, मध्य पाली जो होती है हास्रित होती है, यानी कि मध्य पाली का विकास अच्छे से नहीं हुआ होता है, इसलिए मनुष्य में ये एमएसएच जो है मध्य पाली से नहीं निकल, अग्रपाली से ही निकल जाता है। बाकी जहां जिसमें विकास हो चुका होता है वहां मध्य से निकलता है। नेक्स्ट देखते हैं।
ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, इसे बर्थ हार्मोन या लव हार्मोन भी बोलते हैं। ऑक्सीटोसिन हार्मोन को बर्थ हार्मोन या लव हार्मोन बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? यह हार्मोन्स गर्भावस्था के पूर्ण हो जाने पर गर्भाशय यूटेरस में तीव्र संकुचन पैदा करता है। जब गर्भावस्था पूर्ण हो जाता है, नौ महीने का जब गर्भावस्था का समय पूर्ण हो जाता है, तो उस समय क्या करता है, यूटेरस यानी कि गर्भाशय में तीव्र संकुचन पैदा करता है। संकुचन होता है जिससे वो संकुचित होती है और वेजाइना में प्रसरण पैदा करता है ये। तो गर्भाशय में संकुचन पैदा करा, वेजाइना में प्रसरण पैदा करा, तो ये मिलकर क्या होगा, इधर से दबाव पड़ेगा तो बच्चा आउट हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, यानी कि बच्चे का जन्म हो जाएगा, जिससे बच्चे का जब बच्चा जन्म ले लेता है बच्चे का जन्म हो जाएगा। तो इसलिए इसे बर्थ हार्मोन बोलेंगे। ये हार्मोन शिशु के जन्म के बाद माता के शरीर में स्तन ग्रंथियों में संकुचन प्रेरित करता है। यानी अब तो जन्म हो गया, अब वहाँ कोई काम नहीं है इस हार्मोन्स का, ऑक्सीटोसिन का। तो जन्म के बाद क्या करेगा, जब इतना काम कर लेगा, जन्म हो जाएगा बच्चे का, तो ये हार्मोन्स स्तन ग्रंथियों में, स्तन ग्रंथियों में संकुचन पैदा करेगा, स्तन ग्रंथियों में संकुचन पैदा करेगा। जब संकुचन पैदा करेगा स्तन ग्रंथियों में तो क्या होगा, वो संकुचित होगी और संकुचित हो जाएगी तो दूध स्तन से बाहर आने लगेगा। इसलिए कभी-कभी होता है कि दूध अपने आप ही बाहर आने लगता है बूंद बूंद के रूप में कभी-कभी। तो क्या गाय भैंस में भी देख सकते हैं आप, कभी-कभी गाय भैंस में भी होता है कि क्या होता है कि जो बच्चा मान लीजिए कि हो गया, उसको बच्चा हो गया और बच्चा होने के बाद वो बूंद बूंद के रूप में थोड़ा थोड़ा दस सेकंड बीस सेकंड या आधा मिनट पर एक बूंद टप से गिर जाता है। वो कैसे कहाँ से आता है? क्योंकि यही harmones जो तो ऑक्सीटोसिन harmones जो है, ऑक्सीटोसिन में उसमें तीव्र संकुचन पैदा करता है और संकुचन पैदा करता है दबाव बनता है और दबाव बनता है तो दूध बाहर निकलने लगता है। तो यही इसीलिए इसे लव harmones बोलते हैं, ऑक्सीटोसिन हार्मोन को दो। तो इसके दो नाम है, बर्थ harmones और love hormones. Anti diuretic hormones ADH, love hormones यानी कि ऑक्सीटोसिन harmones और एडीएच harmones, ये दोनों पश्च पाली से निकलते हैं ना, पीयूष ग्रंथि के पश्च पाली से निकलते हैं। एमएसएच पीयूष ग्रंथि के मध्य पाली से निकलता है और बाकी अग्र पाली से निकले थे, ये दोनों पश्च पाली से निकलते हैं। इसको बता दिए। अब देखते हैं एडीएच को, एंटी डायूरेटिक harmones, इसे वेसोप्रेसिन harmones भी बोलते हैं। ये harmones वृक्क किडनी के नेफ्रॉन में जल अवशोषण को बढ़ाकर मूत्र के आयतन में कमी लाता है और इसकी कमी से मूत्र का आयतन बढ़ जाता है। जब इस उसके आयतन में कमी लाता है तो उसके आयतन से कमी से मूत्र का आयतन बढ़ जाता है, क्योंकि जल का अवशोषण करता है ना, इसलिए मूत्र का आयतन बढ़ जाता है और मूत्र का आयतन बढ़ जाता है, जिससे रोगी जब मूत्र का आयतन बढ़ जाएगा तो रोगी जो व्यक्ति जो है, व्यक्ति को बार बार टॉयलेट आएगा, तो बार बार मूत्र आने की शिकायत रहती है। इसे मूत्रमेह कहते हैं। जिस प्रकार से मधुमेह होता है ना, उस प्रकार से मूत्रमेह।
इसे मूत्रमेह कहते हैं या इसे डायबिटीज इंसिपिडस भी बोलते हैं। दो नाम है इसके, मूत्रमेह को याद करेंगे, आसान है। ये harmones रक्त नलिकाओं में संकुचित प्रेरित कर रक्तदाब बीपी को नियंत्रित करता है, बीपी को भी नियंत्रित करता है, दो काम करता है। नाम लिखा है डाई, डाई का मतलब दो, तो इसके दो काम है। एक काम बीपी को नियंत्रित करना यानी कि रक्त नलिकाओं में संकुचन पैदा करना और संकुचन पैदा करके बीपी को कंट्रोल करना, और दूसरा काम क्या है, मूत्र का आयतन बढ़ जाता है, मूत्र का आयतन बढ़ा देना जिससे मूत्रमेह हो जाता है। साइमंड का रोग, साइमंड का रोग होता है यदि शिशु के विकास के दौरान पीयूष ग्रंथि की अग्रपाली नष्ट हो जाए। हमने दिखाया कि जितने भी जितने भी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों के लिए पीयूष ग्रंथि जो है harmones रिलीज करता है, और वो harmones कुछ काम नहीं करते हैं, वो harmones जाकर जिस ग्रंथि के लिए बने हैं उस ग्रंथि के पास जाते हैं और उसको पिन चुभाते हैं कि चल भाई उठ अपना काम कर, यानी कि उसको स्टिमुलेट करते हैं। तो उसको स्टिमुलेट करके उसको अपना काम कराते हैं, उससे harmones निकलवाते हैं, ग्रंथि से harmones निकलवाते हैं। तो ये पीयूष ग्रंथि के harmones यही काम करते हैं। केवल एक harmones है जो वृद्धि खुद ही काम करता है, S T H growth hormones, वो ग्रोथ harmones खुद ही ग्रोथ का काम करता है, बाकी सभी harmones अंतःस्रावी ग्रंथियों को स्टिमुलेट करने का कार्य करते हैं। और पीयूष ग्रंथि के जितने भी harmones हैं उसमें से अधिकांश हार्मोन अग्र पाली से निकले हैं, मध्य पाली से केवल एक ही निकला है एमएसएच, पश्च पाली से यही दो निकले हैं पीछे वाले यानी ऑक्सीटोसिन और एडीएच, और बाकी सभी harmones अग्रपाली से निकले हैं। तो अग्रपाली से जब निकले हैं और अग्रपाली ही किसी कारणवश नष्ट हो जाए, यदि शिशु के जन्म के विकास के दौरान पीयूष की अग्रपाली ही नष्ट हो जाए तो क्या होगा फिर? अग्रपाली ही नष्ट हो जाएगा तो वो सब harmones रिलीज नहीं होंगे, और जब रिलीज नहीं होंगे अच्छे ढंग से, जब रिलीज नहीं होते होंगे तो वो उसको स्टिमुलेट नहीं कर पाएंगे। जब ये रिलीज नहीं होंगे तो ग्रंथियों के पास जाएंगे नहीं, और ग्रंथियों के जाकर पास जाकर स्टिमुलेट नहीं करेंगे, एक्टिवेट नहीं करेंगे, और जब एक्टिवेट नहीं करेंगे तो समय से वो अप, अपना ग्रंथियां अपना अपना हार्मोन समय से रिलीज नहीं कर पाएंगे, और रिलीज नहीं कर, कर पाएंगे तो बहुत समस्याएं होंगी, कई प्रकार की समस्याएं होंगी। तो बच्चे का विकास प्रभावित होगा, हर चीज़ प्रभावित होगा। सीने की अस्थियाँ मोटी होने से कुबड़ का विकास होगा, त्वचा पर झुर्रियाँ होगी, शिशु अपनी उम्र से ज़्यादा बड़ा दिखाएगा, बहुत सारी समस्याएं आएंगी। तो इसी को बोलते हैं साइमंड रोग। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। आप ये देख सकते हैं, ये पीछे वाला अभी हम लोग जिसको पढ़े कि पीयूष ग्रंथि के तीन लोब होते हैं, अग्रलोब, मध्य लोब और पश्च लोब। मध्य लोब से एमएसएच हार्मोन निकलता है, पश्च लोब से ऑक्सीटोसिन, एडीएच और बाकी सभी harmones अग्रलोब से ही निकलते हैं। और अग्रलोब का ही अगर नष्ट हो जाए, अगर लोब इससे ही डिस्टर्ब हो जाए तो सब काम डिस्टर्ब होने लगता है।
नेक्स्ट है पीनियल ग्रंथि, पीनियल ग्लैंड्स। पीनियल ग्रंथि ये मस्तिष्क के थैलेमस से जुड़ा रहता है। हमने बताया मस्तिष्क में तीन ग्रंथि को, हाइपोथैलेमस, पीयूष और पीनियल। हाइपोथैलेमस को पढ़े, पीयूष को पढ़े, अब पीनियल को पढ़ते हैं। मस्तिष्क के थैलेमस से जुड़ा रहता है। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर है पीनियल ग्रंथि। ये पूरा मस्तिष्क है, मस्तिष्क के इतने पार्ट को जूम किया गया है तो यहाँ पर आपको मिल मिल रहा है, ये थैलेमस है और ये पीनियल ग्रंथि है, यहाँ पर ये पीनियल पीनियल ग्रंथि है। तो आप देख सकते हैं पीनियल ग्रंथि को, ये मस्तिष्क के थैलेमस से जुड़ा रहता है, ये थैलेमस है, यहाँ से जुड़ा हुआ है। इस ग्रंथि से मेटा मेलाटोनिन हार्मोन्स एवं सीरोटोनिन हार्मोन स्रावण होता है। पीनियल ग्रंथि से कौन सा हार्मोन स्रावण होता है? मेलाटोनिन और सेरोटोनिन। तो मेलाटोनिन हार्मोन्स क्या करता है और सीरोटोनिन हार्मोन्स क्या करता है, बच्चे ही जान लीजिए। मेलाटोनिन हार्मोन्स इसे निद्रा हार्मोन्स बोलते हैं। बोलते हैं ना, जब बच्चे छोटे रहते हैं तो उनको मेला देखने के लिए जाना होता है, तो शाम को सोते नहीं है वो। मेला देखने तो दस बारह बजे जाएंगे, दस ग्यारह बजे जाएंगे, रात को ही जाएंगे अधिकांशतः। तो जब उन्हें मेला देखने जाना होता तो शाम को सोते नहीं थे, और कोई बोलता था कि बच्चा सो जा, सो जा, हम जब जाना होगा जगा देंगे, तो बोलते थे कि नहीं हमें नींद नहीं आ रही है, क्योंकि उनको मेला देखने की जिद धुन लगी रहती थी, इसलिए उन्हें नींद नहीं आ रही थी। तो मेलाटोनिन हार्मोन्स क्या करता है? निद्रा हार्मोन्स है, यह नींद पर नियंत्रण करता है। यह एक प्रकाश संवेदी हार्मोन्स है, फोटोसेंसिटिव हार्मोन्स है। प्रकाश संवेदी हार्मोन्स का मतलब जब आप सोते हैं तो लाइट बंद क्यों कर देते हैं, ताकि लाइट बंद रहे और मेलाटोनिन हार्मोन्स अधिक रिलीज हो, जिससे नींद जल्दी आ जाए, और इसलिए इसे प्रकाश संवेदी हार्मोन्स बोलते हैं। इसे जैविक घड़ी तंत्र या जैविक घड़ी तंत्र यानी कि बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम का निर्माण कर दैनिक क्रियाओं का नियमन करता है। जब सोते हैं लाइट बंद कर देते हैं, नींद आ जाती है। जब सुबह होता है तो प्रकाश आ जाता है, और जब प्रकाश आ जाता है तो मेलाटोनिन अपनी मात्रा कम कर देता है, हार्मोन्स कम रिलीज करता है। जब मेलाटोनिन कम रिलीज होता है तो नींद खत्म हो जाती है, यानी कि आप जग जाते हैं। जब नींद खत्म हो तो जग जाएंगे, तो इसीलिए इसे जैविक घड़ी तंत्र बोलते हैं कि जब अंधेरा होगा तो रिलीज होगा, आपको नींद आने लगेगी, जब सुबह होगा रिलीज होना बंद होगा, आपको नींद खत्म हो जाएगी। तो इसलिए इसे जैविक घड़ी तंत्र बोलते हैं, बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम। यह लैंगिक लक्षणों के विकास को भी बाधित करता है। कैसे बाधित करता है तो आगे देखेंगे उसके बारे में, जब गोनाड्स वाला देखेंगे ग्लैंड्स। ये मेलाटोनिन है, सीरोटोनिन फिर क्या करता है? ये मस्तिष्क के अन्य भागों से भी स्रावित होता है तथा ये न्यूरोट्रांसमीटर या तंत्री हार्मोन्स का कार्य करता है। हमने बताया था नर्वस सिस्टम में हार्मोन्स जो है कोई न्यूरोट्रांसमीटर होता है, कोई न्यूरो इनहिबिटर्स होता है, जो आवेग और इम्पल्स की गति को बढ़ा देते हैं उन्हें न्यूरोट्रांसमीटर बोलते हैं, और जो आवेग और इम्पल्स की गति को कम कर देते हैं उन्हें न्यूरो इनहिबिटर्स बोलते हैं। तंत्रिका तंत्र आप देख सकते हैं जाकर पीछे, तो न्यूरोट्रांसमीटर हार्मोन्स है सीरोटोनिन हार्मोन्स, यानी कि मस्तिष्क के में जो आवेग होते हैं, इंपल्स होते हैं, जो सूचनाएं जो पहुंचती है मस्तिष्क तक, उसकी गति को ये बढ़ाने का कार्य करता है सीरोटोनिन harmones. थायराइड ग्रंथि, thyroid glands, यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। हमने बताया थायराइड और पैराथायराइड दोनों ग्रंथि गले में होती है। हाइपोथैलेमस, पीयूष और पीनियल, ये तीनों ग्रंथि मस्तिष्क में थी। अब थायराइड और हाइपोथायराइड ये दोनों गले में है। ये गले में स्वर यंत्र के पास होती है, एच आकार की होती है। आप देख सकते हैं ये ग्रंथि है thyroid glands, यहाँ पर ये ये एच आकार की ग्रंथि है thyroid gland जो गले में होती है और गले में स्वर यंत्र होती है। यहाँ से ट्रेकिया के पास होता है स्वर यंत्र, जहाँ से आवाज़ उत्पन्न होती है। और वो कैसे होती है, इसके लिए हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ेंगे, आएगा श्वसन तंत्र, वहाँ पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। अभी हम लोग सिर्फ इसको पढ़ेंगे अपना thyroid ग्रंथि को। ये thyroid ग्रंथि है, एकमात्र अंतःस्रावी ग्रंथि है जो अपने harmones को लगभग दो महीनों तक संग्रहित करके रख सकती है। हमने बताया harmones संग्रहित नहीं होता है, वो जब जरूरत पड़ती है उसी समय रिलीज होता है। इसीलिए तो पीयूष ग्रंथि हो ना, इसीलिए तो पीयूष ग्रंथि अलग अलग harmones रिलीज करती है सबको एक्टिवेट करने के लिए कि जाओ भाई आपका जरूरत पड़ गई है, अपना काम करना शुरू करो। अगर पहले से स्टोर होकर रखा रहता तो हाँ पीयूष ग्रंथि की जरूरत नहीं पड़ती, पीयूष ग्रंथि को इतने harmones रिलीज करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन पहले से एक्टिवेट होकर नहीं रखा रहता है, harmones तभी रिलीज होता है जब उसकी आवश्यकता होती है, इसलिए पीयूष ग्रंथि की रिलीज की जरूरत पड़ती है। पीयूष ग्रंथि harmones रिलीज करती है कि जा भाई जा, क्योंकि पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में होती है ना, और सारा नियंत्रण तो मस्तिष्क से होता है, इसलिए। लेकिन एकमात्र thyroid ग्रंथि है, एकमात्र है जो अपने harmones को स्टोर करती है और स्टोर करके दो महीनों तक संग्रहित कर सकती है। कौन सी ग्रंथि? thyroid ग्रंथि, जो गले में होती है, ध्यान देंगे। thyroid ग्रंथि टू पार्ट्स के देखेंगे, थायराइड पुटिकाएं, thyroid वेक्यूल्स और सी सेल्स, मतलब कैल्सीटोनिन हार्मोन्स यहाँ से निकलता है सी सेल्स से। यह शरीर में कैल्शियम की मात्रा का नियंत्रण करता है। आगे देखेंगे अभी इसके बारे में, कैल्सीटोनिन harmones के बारे में। इसको बोलेंगे C T H, calcitonin hormones. अगले स्लाइड में देखेंगे जब, तो कैल्सीटोनिन हार्मोन को सी टी एच बोलेंगे, सी टी एच, ध्यान देंगे थोड़ा सा। thyroid यहाँ से निकलता है, thyroid पुटिकाओं से, thyroid hormone T three और T four. T three hormones जो होता है, इसका मतलब होता है ट्राई आयोडोथायरोनिन हार्मोन, तीन मतलब ट्राई, ट्राई आयोडोथायरोनिन harmones, और फोर मतलब टेट्रा, तो टेट्रा आयोडोथायरोनिन harmones, इसे ये नाम देंगे। देखते हैं नेक्स्ट पार्ट में। thyroid harmones T three और टी फोर, ये harmones हमारी उपापचयी क्रियाओं, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को प्रेरित करते हैं, जिससे शारीरिक वृद्धि एवं विकास होता है। ये शारीरिक तापमान एवं हृदय धड़कन का नियंत्रण करते हैं। एक टी थ्री और टी फोर क्या करते हैं? शारीरिक तापमान और हृदय धड़कन का नियंत्रण करते हैं। वृद्धि अवस्था के दौरान ये harmones मानसिक विकास को भी प्रेरित करते हैं।
थायरॉक्सिन हार्मोन्स यानी कि टी फोर जो है, मेढक के लार्वा टेडपोल को वयस्क में रूपांतरित करने के लिए में सहायक होता है, यानी कायांतरण में सहायक होता है। और कायांतरण बार बार क्वेश्चन पूछा गया है। अभी फिलहाल जूनियर असिस्टेंट में जो है यूपी ट्रिपल सी के जूनियर असिस्टेंट में पूछा गया था कायांतरण शब्द को। कायांतरण क्या है? <clears throat> मेढक में के लार्वा को वयस्क में बदलना है तो उसे क्या बोलेंगे? ऑप्शन था कायांतरण। तो कायांतरण क्या है? काया मतलब शरीर, काया में रूपांतरण। हाइपर थायराइडिज्म और हाइपोथायरॉयडिज्म, हमने हाइपर और हाइपर शब्द के जाना है। हाइपर का मतलब अधिकता और हाइपो का मतलब होता है न्यूनता। तो थायराइडिज्म का मतलब थायराइड हार्मोन्स की अधिकता और हाइपोथायरॉयडिज्म का मतलब हाइपो न्यूनता, यानी हाइपोथायराइड थायराइड हार्मोन्स की न्यूनता। अगर थायराइड हार्मोन्स की अधिकता होगी यानी कि हाइपरथायरॉयडिज्म होगा तो इससे वो होगी इस बेचारी एक्सोफ्थैल्मिक घेंघा, प्लूमर रोग, ये सब इसकी बीमारी होगी। और अगर हाइपोथायरॉयडिज्म थायराइड थायराइड हार्मोन्स की हाइपो यानी कि न्यूनता होगी यानी कि हाइपोथायरॉयडिज्म होगा तो जड़ मानवता, गुल रोग, साधारण घेंघा, हाशिमोतो रोग इत्यादि सब रोग होते हैं। ये रोग क्या क्या है देखते हैं। पेरी रोग या बेडसाउ रोग या एक्सोफ्थैल्मिक घेंघा, ये क्या होता है? उपापचयी क्रियाएं तीव्र हो जाती है, इसमें भूख प्यास की अधिकता बढ़ जाती है, पसीने का अधिक स्राव होता है, हृदय धड़कन तेज हो जाती है, नेत्रों के पीछे द्रव भर जाता है जिससे जमा होने से नेत्र बड़े बड़े एवं बाहर उभरे हुए दिखाई देने लगते हैं तथा थायराइड ग्रंथि में सूजन आती है। इसी रोग को पेरी रोग या बेडसाउ या एक्सोफ्थैल्मिक घेंघा बोलते हैं। प्लूमर रोग क्या है? इससे थायराइड में गांठें ट्यूमर बन जाते हैं। दो शब्द होती है, ट्यूमर एक प्यूमर, तो ये गांठ से संबंधित दोनों शब्द है। तो थायराइड ग्रंथि में गांठ बन जाता है। जड़ मानवता में बच्चे में थायराइड हार्मोन्स की कमी से मानसिक विकास नहीं होता, इसे बच्चे मंद बुद्धि के रह जाते हैं, इसे ही जड़ मानवता बोलते हैं। यानी कि जड़ बुद्धि के बोलते हैं ना, जड़ बुद्धि हो गया है तुम, यानी कि जड़ बुद्धि का मतलब मंद बुद्धि, तो जड़ मानवता। गुल रोग, वयस्कों में थायराइड हार्मोन्स की कमी से शारीरिक वजन में वृद्धि, शरीर में सूजन और मोटापे में वृद्धि, हृदय धड़कन में कमी जैसे रोग उत्पन्न होते हैं, इसलिए इसे गुल रोग बोलते हैं। साधारण घेंघा क्या होता है इसे तो जानते होंगे, साधारण घेंघा को गोइटर को। भोजन में आयोडीन की कमी से रोग होता है, आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है, आप जानते होंगे। पहाड़ी क्षेत्र के लोगों में ये रोग अधिकांश रोग पहाड़ी क्षेत्र के लोगों में पाया जाता है क्योंकि वहाँ आयोडीन की कमी होती है। हाशिमाता रोग, हाशिमाता रोग यह एक स्वप्रतिरक्षा रोग है जिसमें थायराइड ग्रंथि के विरुद्ध एंटीबॉडीज का निर्माण होने लगता है और इसे नष्ट करने लगती है, इसीलिए इसे थायराइड की आत्महत्या भी बोलते हैं। तो थायराइड की आत्महत्या किसे बोलेंगे? हाशिमोतो रोग को। इस बात को ध्यान देंगे, बहुत ज़्यादा समझने वाली इसमें चीज़ है नहीं कि जो समझाऊं मैं।
पैराथायराइड ग्रंथि नेक्स्ट है, थायराइड के बाद पैराथायराइड ग्रंथि। आप ये देख सकते हैं, ये वाली थायराइड ग्रंथि है, बड़ी वाली थायराइड ग्रंथि है ये, ये थायराइड ग्रंथि है। और इस थायराइड ग्रंथि पर चार लोब के रूप में ये मटर के दाने के समान ये है पैराथायराइड ग्रंथि, ये पैराथायराइड ग्रंथि है। तो ये ग्रंथियां चार से छह की संख्या में होती हैं, आप देख सकते हैं मक्के के दाने के आकार की होती हैं। थायराइड ग्रंथि की सतह पर पाई जाती हैं, थायराइड ग्रंथि की सतह पर ये पैराथायराइड। इस ग्रंथि से पैराथायराइड harmones या जिसे कोलिप हार्मोन बोलते हैं, पैराथा पैराथायराइड ग्रंथि से पैराथायराइड harmones निकलता है। इस harmones को कोलिप harmones बोलते हैं। यह harmones अस्थियों में उपस्थित अतिरिक्त कैल्शियम को रक्त में स्थानांतरित करता है। अभी देखेंगे यहाँ पर पैराथायरॉक्सिन harmones जो है, यहीं जो रिलीज हुआ है पैराथायराइड ग्रंथि से, जिसे पीटीएच बोलेंगे, पैराथायरॉक्सी harmones, पैराथार्मोन्स harmones या पैराथायराइड harmones. पीटीएच का मतलब पैराथायरमोन thyroid harmones, इसे कोलिप हार्मोन भी बोलते हैं, अभी हमने बताया कोलिप हार्मोन भी इसे बोलते हैं। इसके हाइपर सेक्रेशन से क्या होगा, हाइपर सेक्रेशन का मतलब समझ गए होंगे अब तक तो। अस्थियों में कैल्शियम की कमी होने लगती है। हाइपर सेक्रेशन अगर इसका होगा तो अस्थियों में कैल्शियम की कमी हो जाएगी। यहां से देखते हैं, ये अस्थियां हैं, ये अस्थि, कैल्शियम जो है, कैल्शियम करता क्या है ये देखिए, कैल्शियम अस्थियों में होता है, कैल्शियम रक्त में होता है, कैल्शियम पेशियों में होता है, तीनों जगह कैल्शियम होता है। अगर पैराथा पैराथायरम पीटीएच है, पीटीएच का मतलब पैराथार्मोन हार्मोन या parathyroid harmones. Parathyroid harmones क्या करेगा, अस्थियों से अस्थियों से लेकर जाएगा ब्लड में। कैल्शियम को कहाँ से लेकर जाएगा, अस्थियों से ब्लड में लेकर जाएगा। तो पैराथार्मोन्स harmones की अगर अधिकता हो जाएगी, अधिक मात्रा में निकलेगा, तो ये पैराथार्मोन harmones क्या नहीं करेगा, अस्थियों से कैल्शियम को उठा कर ले जाकर ब्लड में छोड़ देगा। तो अस्थियों में क्या हो जाएगी, कैल्शियम की कमी हो जाएगी, अस्थियों में कैल्शियम की कमी हो जाएगी और ब्लड में क्या हो जाएगी, कैल्शियम की अधिकता हो जाएगी। तो अस्थियों में कैल्शियम कमी हो जाती है। और आप स्केलेटल सिस्टम में पढ़ चुके हैं कि अगर अस्थियों में कैल्शियम की कमी हो जाए तो पोर यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, मतलब अस्थियों में छेद होने लगते हैं। एक रोग है ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं इसको, हम लोग पढ़ चुके हैं पीछे। इससे इनमें कमी से अस्थियों में छेद बनने लगते हैं, जिसे ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। ऑस्टियो का मतलब अस्थि, पोर का मतलब छिद्र और सिस मतलब किसी चीज की अधिकता, यानी कि पैराथार्मोन harmones पीटीएच की अधिकता से शब्द हुआ, हुआ है अस्थियों में छेद, जिसे ऑस्टियोपोरोसिस बोलते रहे हैं। इसे अस्थि सुशीरता बोलते हैं हिंदी में, हिंदी की जरूरत नहीं है, आपको कभी नहीं पूछा जाता, ये पूछा जाता है।
अब हाइपरसिक्रेशन से क्या होगा? हाइपरसिक्रेशन मतलब इसकी कमी अगर हो जाएगी तो क्या होगा? इसका काम क्या है? ये अस्थियों से ब्लड में ले जा रहा है, अस्थियों से ब्लड में ले जा रहा है कैल्शियम को। अगर कम मात्रा में निकलेगा तो अस्थियों से ब्लड में नहीं ले जा पाएगा, और नहीं ले जा पाएगा तो क्या करेगा? अस्थियों में ही रह जाएगा कैल्शियम और ब्लड में नहीं जा पाएगा। जब ब्लड में नहीं जाएगा, जा पाएगा तो क्या करेगा? ब्लड में कमी हो जाएगी। इसमें तो अधिकता होगी, अस्थियों में तो कोई कमी नहीं होगी, लेकिन ब्लड में कमी हो जाएगी, रक्त में कमी हो जाएगी कैल्शियम की। तो हाइपो हाइपोसेक्रेशन से क्या होगा? रक्त में कैल्शियम की मात्रा कम होने लगती है, जिससे रक्त का थक्का बनने की प्रक्रिया प्रभावित होती है। साथ ही पेशियों को भी, अब रक्त से ही पेशियों में बनता है, पेशियों में अगर कैल्शियम जाना है तो हड्डियों से तो डायरेक्ट जाएगा नहीं, रक्त से ही, ब्लड से ही जाएगा ना, किसी पेशियों तक पहुंचेगा। तो अगर ब्लड में कैल्शियम की कमी है तो पेशियों में भी कैल्शियम की कमी हो जाएगी, और जब पेशियों में कैल्शियम की कमी हो जाएगी तो इसकी गतिशीलता यानी कि संकुचन और प्रसरण प्रभावित होगा पेशियों का, मांसपेशियों का। तो यहाँ से जिसे टिटेनी बोलेंगे, संकुचन और प्रसरण प्रभावित होगा तो इसे टिटेनी बोलेंगे। तो दो शब्द आपको मिल गया, ऑस्टियोपोरोसिस, टिटेनी। ये कैसे होता है? पीटीएच की हाइपरसेक्रेशन से, और टिटेनी पीटीएच के हाइपोसेक्रेशन से। आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं थाइमस ग्रंथि। थाइमस ग्रंथि ये सीने पर होती है, आप ये देख सकते हैं थाइमस ग्रंथि को। इसे बाल्यावस्था ग्रंथि भी बोलते हैं। बाल्यावस्था क्यों? क्योंकि ये ग्रंथि 12 से 14 वर्ष की उम्र तक ही सक्रिय रहकर हार्मोन स्रावित करती है। 12 से 14, और 12 से 14 वर्ष तक तो बाल्यावस्था का ही उम्र होता है ना, इसलिए इसे बाल्यावस्था ग्रंथि बोलते हैं। इस ग्रंथि से थाइमोसिन हार्मोन निकलता है। थाइमस से थाइमोसिन हार्मोन, नाम पर ये थाइमोसिन हार्मोन का स्रावण होता है। थाइमोसिन हार्मोन क्या करता है? ये हार्मोन्स डब्ल्यूबीसी का निर्माण, डब्ल्यूबीसी के कार्यों में विभेदन तथा एंटीबॉडीज का निर्माण करता है। और डब्ल्यूबीडी डब्ल्यूबीसी का निर्माण करता है। डब्ल्यूबीसी कई प्रकार के होती है ना, ग्रेनुलोसाइट्स, अग्रेनुलोसाइट्स, ग्रेनुलो मोनोसाइट्स, लिम्फोसाइट, न्यूट्रोफिल्स, ये सब कई पांच प्रकार की होती है, तो हम लोग पढ़ चुके हैं पीछे, स्केलेटन परिसंचरण तंत्र पढ़ चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो डब्ल्यूबीसी के निर्माण का कार्य करती है थाइमोसिन हार्मोन्स, डब्ल्यूबीसी के कार्यों का विभेदन करती है और एंटीबॉडीज का निर्माण करती है, तो इसलिए प्रतिरक्षा तंत्र में सहायक है, प्रतिरक्षा तंत्र के विकास में सहायक है। आगे आएगा प्रतिरक्षा तंत्र जब, तो इसमें देखेंगे कि प्रतिरक्षा तंत्र में सबसे महत्वपूर्ण कार्य डब्ल्यूबीसी का ही होता है। दो प्रकार की होती है टी लिम्फोसाइट, लिम्फो डब्ल्यूबीसी में लिम्फोसाइट जो है दो प्रकार के होते हैं, टी और बी, उसको आगे हम लोग देखेंगे प्रतिरक्षा तंत्र में। तो हायर थाइमोसिन हार्मोन्स क्या करता है? डब्ल्यूबीसी का निर्माण और विभेदन का कार्य करता है, इसलिए ये प्रतिरक्षा तंत्र में सहायक है। यह ग्रंथि निष्क्रिय हो जाने के बाद भी इसमें हैसल्स कणिकाएं पाई जाती है, जो कि एंटीजन का भक्षण करती है। हैसल्स कणिकाएं क्या करती है? एंटीजन का भक्षण करती है।
और इसीलिए ये माइक्रोफेज के समान होती है, क्योंकि माइक्रोफेज डब्ल्यूबीसी का एक प्रकार है, वो भी एंटीजन का भक्षण ही करता है। थोड़ा बहुत हम लोग परिसंचरण तंत्र में उसको बारे में विचार विमर्श किए भी थे, और बाकी उसके बारे में यहाँ देखेंगे। प्रतिरक्षा तंत्र जब टॉपिक आएगा तो वहाँ भी देखेंगे। अधिवृक्क, अधि मतलब ऊपर, अधि जहाँ भी आए तो उसका अर्थ ऊपर के संबंध में लिया जाता है, आगे के संबंध में, और वृक्क मतलब किडनी, तो किडनी के ऊपर एड्रेनल, एड्रेनल रीनल जहाँ शब्द है उसका मतलब होता है किडनी, मैंने बता चुका हूँ। तो अधिवृक्क यानी कि जो किडनी के ऊपर होती है, ये किडनी है, ये किडनी है, दो किडनियाँ होती है ना, तो ये दोनों किडनी है, इधर भी और इधर भी, ये किडनी है, और इसके ऊपर ये है एड्रिनल ग्रंथि, ये एड्रिनल ग्रंथि है, इसे सुप्रा रीनल ग्लैंड्स बोलते हैं। सुप्रा मतलब कि सुपर, यानी कि सुपर मतलब ऊपर, सुपर से भी ऊपर बोलते हैं ना, तो सुप्रा का मतलब सुपर मतलब ऊपर, सुप्रा का मतलब ऊपर, और रीनल का मतलब है, हमने बताया रीनल का मतलब किडनी से लिया जाता है। रीनल जहां भी शब्द देखें साइंस में उसका अर्थ किडनी होता है, यानी किडनी के ऊपर जो होती है कौन होती है, अधिवृक्क होती है। इसे इपेनिफिक, इपेनिफिक ग्लैंड्स बोलते हैं। इपेनिफिक का मतलब भी अधिवृक्क से ही लिया जाता है। इसे थ्री एफ ग्लैंड्स बोलते हैं। थ्री एफ ग्लैंड्स क्यों बोलते हैं, अभी देखेंगे यहाँ पर कि थ्री एफ क्यों बोलते हैं, यहाँ पर देखेंगे। फोर एस ग्लैंड बोलते हैं, यहाँ भी देखेंगे फोर एस क्यों बोलते हैं। और इमरजेंसी ग्लैंड से बोलते हैं क्योंकि इमरजेंसी के समय ये harmones रिलीज करती है, इसलिए इमरजेंसी ग्लैंड से बोलते हैं। इमरजेंसी harmones अलग है, इमरजेंसी ग्लैंड्स अलग है। ये यहाँ पर देख, इसका लोकेशन देख सकते हैं। इसे थ्री एफ ग्लैंड्स क्यों बोलते हैं, हमने बताया अधिवृक्क ग्रंथि दोनों किडनी के ऊपर स्थित होती है, हमने दिखाया अभी। थ्री एफ ग्लैंड इसलिए बोलते हैं क्योंकि आपातकालीन परिस्थितियों में ग्रंथि अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, हम लोग दो तंत्रिका तंत्र के बारे में इस प्रकार से पढ़े थे, नर्वस सिस्टम में पढ़े थे, आप पीछे जाकर देख सकते हैं। अनुकंपी तंत्रिका शक्ति मिलकर हमें प्रतिक्रिया देने हेतु तैयार करती है। ये प्रतिक्रियाएं हैं फियर, भय, फाइट, संघर्ष और फ्लाइट मतलब पलायन। Fear fight flight, fear fight flight, fear fight flight, यानी कि तीन एफ मिल रहा है तो इसलिए इसे थ्री एफ ग्लैंड्स बोलते हैं। फोर एस फिर क्यों बोलते हैं? इस ग्रंथि द्वारा कुछ हार्मोन स्रावित होते हैं जो निम्नलिखित कार्य करते हैं। कौन कौन से कार्य करते हैं? साल्ट रेगुलेशन का कार्य करते हैं। साल्ट रेगुलेशन का मतलब कि लवण धारण करना, लवण, अम्ल क्षार और लवण होता है ना, तो लवण धारण करना। शुगर मेटाबॉलिज्म, शुगर मेटाबॉलिज्म का मतलब कि शर्करा की मात्रा का नियमन करना। सेक्स harmones मतलब लिंग harmones का स्रावण करना, और स्ट्रेस harmones, स्ट्रेस मतलब दबाव, तो दबाव प्रबंधन करना। ये चार काम करता है।
Salt regulation, sugar metabolism, sex hormones और स्ट्रेस मैनेजमेंट। तो चार एस आपको मिल गया। साल्ट रेगुलेशन में एस, शुगर मेटाबॉलिज्म में एस, सेक्स harmones में एस और स्ट्रेस मैनेजमेंट में चार एस मिल गया, इसलिए इसे फोर एस ग्लैंड्स बोलते हैं। स्रावित harmones, इसके दो भाग होते हैं, एक होता है बलकुट कार्टेक्स, एक होता है पिंड मेडुला। बलकुट कार्टेक्स होता है और एक होता है पिंड मेडुला। दो भाग होते हैं किसके? अधिवृक्क ग्रंथि के, किडनी के, सॉरी अधिवृक्क ग्रंथि किडनी के नहीं, जो किडनी के ऊपर होती है ग्रंथि उसके। तो कार्टेक्स भाग से तीन harmones निकलते हैं, ग्लूकोकार्टिकोइड्स, मिनरेलोकार्टिकोइड्स और गोनिडोकार्टिकोइड्स। शब्द आया है कार्टिकोइड्स। कार्टिकोइड्स का मतलब कार्टेक्स वाले भाग से निकला है यह। यहाँ भी शब्द आया है कार्टिकोइड्स, मतलब कार्टेक्स वाले भाग से निकला है। यहाँ भी शब्द आया है कार्टिकोइड्स, मतलब कार्टेक्स वाले भाग से भी निकला है। तो ग्लूको, ग्लूको मतलब ग्लूकोज, तो ये ये कार्टेक्स वाला भाग से निकला है, ये पूरा harmones जो है ग्लूकोकार्टिकोइड्स कार्टेज वाले, कार्टेक्स वाले भाग से निकला है और काम क्या करता है? ग्लूकोज का नियंत्रण करता है। मिनरेलोकार्टिकोइड्स, ये कार्टिकोइड्स मतलब कार्टेक्स वाले भाग से निकला है और काम क्या करता है? मिनरेलो मतलब मिनरल्स का नियंत्रण करता है। मिनरल्स मतलब जो भी खनिज पदार्थ, मिनरल्स की आवश्यकता होती है हमारे शरीर में, उसको नियंत्रण करता है। और गोनेडोकार्टिकोइड्स, गोनेड का मतलब जनन ग्रंथि को गोनेड्स बोलते हैं ना, और कार्टिकोइड्स मतलब कार्टेक्स भाग से निकला है, तो जनन ग्रंथि को नियंत्रण करता है ये गोनेडोकार्टिकोइड्स। आगे देखेंगे। और पिंड भाग से यानी कि मेडुला से दो harmones निकले हैं, एक एड्रीनल, एक नार एड्रेलिन। एड्रेलिन और नार एड्रेलिन ये पिंड से निकलते हैं मेडुला से। अब देखिए ग्लूकोकार्टिकोइड्स, हमने बताया ये harmones ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है, बढ़ाता भी है घटाता भी है। इसमें कार्टिसोल, कार्टिसोन और कार्टिस्टेरॉन harmones आते हैं। आप याद करना चाहें तो ठीक है, नहीं याद करना तो कोई जरूरत नहीं, बस इतना जान लीजिए। ग्लूकोकार्टिकोइड्स क्या करता है? कार्टिकोइड्स मतलब कार्टेक्स वाले भाग से निकला है, ग्लूको मतलब ग्लूकोज का नियंत्रण करता है। कार्टिकोइड्स मतलब कार्टेक्स वाले भाग से निकला है, मिनरलो मतलब मिनरल्स का नियंत्रण करता है, खनिज का नियंत्रण करता है। इसमें एल्डोस्टेरॉन harmones आता है, ये रक्त में Na प्लस आयन की मात्रा को बढ़ाता है जबकि K प्लस आयन के उत्सर्जन को बढ़ाता है, जिससे रक्त दाब तथा मूत्र निर्माण का नियमन होता है। गोनेडोकार्टिकोइड्स, कॉर्टिकोइड्स मतलब कार्टेक्स वाले भाग से आता आया है और गोनेडो मतलब जनन ग्रंथि। तो इसमें एस्ट्रोजन harmones और एंड्रोजन harmones, एस्ट्रोजन harmones जो मेल में पाए जाते हैं और एस्ट्रोजन harmones जो फीमेल में पाए जाते हैं, आगे इसके बारे में देखेंगे। तो ये आते हैं गोनेडोकार्टिकोइड्स में। मिनरलोकार्टिकोइड्स में एल्डोस्टेरॉन आता है और ग्लूकोकार्टिकोइड्स में कार्टिसोल, कार्टिसोन और कार्टिस्टेरॉन आता है। एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन ये पिंड से निकले हैं ना, मेडुला से निकले हैं ये। तो एड्रेनलिन क्या करता है? आपातकालीन परिस्थितियों में हृदय दर को बढ़ाता है। इस बात को हम लोग मस्तिष्क वाले चैप्टर में भी पढ़ चुके हैं एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन को। तो आपातकालीन परिस्थिति जैसे जब आती है तो ये हृदय धड़कन को बढ़ता है। जैसे आप कहीं जा रहे हैं, जंगल से रास्ते से जा रहे हैं, आपके सामने अचानक शेर आ गया, और अगर शेर आ जाएगा तो क्या होगा, अचानक से आपका हृदय धड़कन तेज हो जाएगा, रोमे खड़े हो, रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आप डरने लगेंगे, अनुकंपी का तंत्रिका तंत्र तेज हो जाएगा, हृदय धड़कन बढ़ जाएगी, बीपी बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार से कुछ होते हैं यानी तो ये कौन करता है, एड्रेनलिन harmones करता है ये काम, हृदय धड़कन को बढ़ाने का, हार्ट बीट। नार एड्रेनलिन, नार मतलब नॉन नहीं, नार मतलब नहीं, तो जब आपातकालीन परिस्थिति नहीं है, यानी कि मतलब जब आपातकालीन परिस्थिति खत्म हो गई तब ये हृदय धड़कन को थोड़ा बहुत बढ़ाता है, सामान्य परिस्थिति आने पर, यानी हृदय आपातकालीन परिस्थिति खत्म होने पर कौन काम करता है, नॉर एड्रेनलिन। एडिसन का रोग, ग्लूकोकार्टिकोइड्स या मिनरलोकार्टिकोइड्स की कमी अगर हो गई तो एडिसन का रोग होता है। कुकिंग सिंड्रोम, कार्टिसोल harmones की अधिकता से कुकिंग सिंड्रोम होता है। क्रॉस सिंड्रोम, एल्डोस्टेरोनिज्म बोलते हैं इसे, तो एल्डोस्टेरोन की कमी ये की उच्च मात्रा से होता है एल्डोस्टेरोनिज्म, नाम पर ही है, इसे क्रॉस सिंड्रोम बोलते हैं। एड्रिनल विरलिज्म, ये मादा में नर के लक्षण उत्पन्न हो जाए तो इसे एड्रिनल विरलिज्म बोलते हैं, यानी कि मादा में नर के लक्षण उत्पन्न हो जाए। गोनेडोकार्टिकोइड में असंतुलन से पैदा होता है, दोनों गोनेडोकार्टिकोइड्स में असंतुलन से पैदा होते हैं, एड्रेनल विरलिज्म और गायनेकोमेस्टिज्म। ये मादा में नर के लक्षण उत्पन्न करता है, ये नर में मादा के लक्षण उत्पन्न करता है। जैसे नर में मादा के लक्षण उत्पन्न करने का मतलब कि कोई लड़का है और लड़की जैसे आवाज़ में बात कर रहा है, मतलब उसकी आवाज़ ही ऐसी होती है कि लड़की जैसे आवाज़, जब वो बोलता है तो लगता है कोई लड़की बोल रही है, पतली सी आवाज़ होती है, तो उसका फायदा भी उठाता है, मोबाइल से बात करके रिचार्ज भी करवाता है, वो वो लड़के करवाते हैं। तो उसी प्रकार से यानी कि नर में मादा के लक्षण उत्पन्न हो जाना किस कारण होता है, गोनेडोकॉर्टिकॉइड्स में असंतुलन से, या मादा में नर के नर का लक्षण उत्पन्न हो जाए, जैसे कोई स्त्री कोई लड़की बोल रही है और दूर से देखने पता चलता कि वो उसकी आवाज़ मोटी आती है, लगता है कोई लड़का बोल रहा, ऐसे भी होते हैं। तो इस प्रकार के लक्षण उत्पन्न ये भी गोनेडोकॉर्टिकॉइड्स में असंतुलन से होता है। अग्नाशय ग्रंथि पैंक्रियाटिक ग्लैंड्स, अग्नाशय ग्रंथि पैंक्रियाटिक ग्लैंड्स या ड्यूडेनम के पास स्थित सीआकार एवं पीले रंग की मिश्रित ग्रंथि है। ड्यूडेनम क्या होता है, आंत में होता है, आंत का एक भाग है, इसको हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, यहाँ इसकी कोई जरूरत है नहीं, और वहाँ ये दोबारा ग्रंथि लौट कर आएगा क्योंकि मिश्रित ग्रंथि है ना, तो ये मिश्रित ग्रंथि है तो अंतःस्रावी ग्रंथ में भी आएगा, बहिःस्रावी में भी आएगा। तो अंतःस्रावी ग्रंथि अभी पढ़ रहे हैं और बहिःस्रावी ग्रंथि हमने बताया डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो वहाँ आएगा, तो ये दोबारा वहाँ लौट कर आएगा।
अग्नाशय ग्रंथि, अग्नाशय ग्रंथि के दो भाग होते हैं, एक होता है अंतःस्रावी भाग, एक होता है बहिस्रावी भाग। अंतःस्रावी भाग से क्या निकलेगा? harmones निकलेगा, और बहिस्रावी भाग से क्या निकलेगा? एंजाइम्स निकलेगा। इस बहिस्रावी भाग से अग्नाशयी रस, रस को एंजाइम बोलते हैं, स्रावित होकर विरसंग नलिका द्वारा ड्यूोडेनम में पहुंचकर पाचन करता है। नलिका कौन सी है? विरसंग। लेकिन वो वहां आएगा, वो वहां की बात है, यहाँ की बात नहीं है। यहाँ की बात क्या है? यहाँ की बात है अंतःस्रावी भाग। अंतःस्रावी भाग जो होता है, अंतःस्रावी भाग, अंतःस्रावी भाग ये alpha cells, beta cells, S cells और पीपी सेल्स, इसके चार भाग होते हैं। अंतःस्रावी भाग के चार भाग होते हैं, alpha cells, beta cells, S cells और पीपी सेल्स। अल्फा सेल्स से ग्लूको ग्लूकेगान harmones निकलता है, यह रक्त में शर्करा स्तर को बढ़ाता है। ग्लूकेगान harmones क्या करता है? रक्त में शर्करा स्तर को बढ़ाता है। ये ये आप देख सकते हैं पेंक्रियास अग्नाशय ग्रंथि है। बीटा सेल से इंसुलिन harmones निकलता है, बीटा से इंसुलिन harmones निकलता है, इसलिए रक्त में शर्करा स्तर को घटाता है। ग्लूकेगान का उल्टा है इंसुलिन, यह रक्त में शर्करा स्तर को बढ़ाता है जो अल्फा सेल से निकलता है, और इंसुलिन रक्त में शर्करा स्तर को बढ़ाता है, सॉरी घटाता है जो बीटा सेल से निकलता है। इसी प्रकार से होता है तीसरा सेल से एस सेल्स, इस यहाँ से सोमैटोस्टेरॉन harmones निकलता है, शारीरिक वृद्धि का नियंत्रण करता है सोमैटोस्टेरॉन harmones. पीछे पढ़ चुके हैं इस बात को, वहां भी निकलता है, यहाँ भी पीयूष ग्रंथि से भी निकलता है, यहाँ से भी। पीपी सेल्स है पेंक्रिएटिक पॉलीपेप्टाइड harmones, नाम ही है पीपी, तो पीपी का मतलब होता है पेंक्रिएटिक पॉलीपेप्टाइड्स। यहाँ से ये रस क्या करता है? अग्नाशयी रस के स्रावण को कम करता है। अग्नाशयी रस जो निकलता है, रस जो पाचक ग्रंथ, पाचक तंत्र में पढ़ेंगे, पाचन तंत्र में, तो उसका ये स्रावण करता है। नेक्स्ट है लैंगिक जनन ग्रंथि गोनाड्स। गोनाड्स से दो harmones निकलते हैं, फॉलिकल प्रेरक हार्मोन एफएसएच और ल्यूटिनाइजिंग harmones एलएच। ये गोनाड्स से आप देख सकते हैं, फॉलिकल प्रेरक हार्मोन एफएसएच और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एलएच। फॉलिकल प्रेरक harmones यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटेड harmones, तो ये क्या करेगा? मादा में अंडाशयी पुटिकाओं फॉलिकल्स के निर्माण को प्रेरित करता है, और जब निर, इसके निर्माण को प्रेरित करता है तो का harmones बनता है एस्ट्रोजन harmones, एस्ट्रोजन harmones बनता है। एस्ट्रोजन harmones क्या करता है? नर में जो है वृषण के सेमनिफेरस नलिकाओं के विकास एवं शुक्रजन में सहायक है। शुक्रजन का मतलब स्पेग्नम स्पर्मेजेनोटिक्स जेनेसिस, हमने बताया पोएसिस अथवा जेनेसिस, जहां भी शब्द आए उसका मतलब होता है किसी चीज का निर्माण करना। स्पर्मेटो मतलब स्पर्म का निर्माण करना, तो इसे शुक्रजन या स्पर्मेटोजेनेसिस बोलेंगे। ल्यूटिजान ल्यूटिना luteinizing hormones LH, luteinizing hormones ये मादा में कार्पल्स ल्यूटिजन के विकास को प्रेरित करता है, जिससे प्रोजेस्टान harmones का स्रावण होता है। ये मादा में कार्पल्स ल्यूटियजम के विकास को प्रेरित करता है, इसलिए यहाँ पर प्रोजेस्टान harmones रिलीज होता है।
नर ये क्या करता है? नर में वृषण के लीडिंग कोशिकाओं को टेस्टोस्टेरोन के स्रावण को प्रेरित करता है, जिससे टेस्टोस्टेरोन harmones निकलने लगता है। तो प्रोजेस्टेरोन और टेस्टोस्टेरोन harmones कौन निकालता है? एलएच निकालता है, एलएच यानी कि कार्पल ल्यूटियम्स जो एक्टिवेट होता है। और मादा में एस्ट्रोजन और यहाँ पर शुक्रजन, यानी कि शुक्रजन मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्म का निर्माण होना, ये दोनों काम कौन करता है? एफएसएच करता है, यानी कि फॉलिकल पुटिकाएं करता है। नेक्स्ट, बस इतना ही है। अब ये अंतःस्रावी तंत्र खत्म हुआ। अगर Video पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और थोड़ा बहुत कमेंट वमेंट कर दिया करें तो आपको अच्छा लगे तो भी कर दें कि अच्छा लग रहा है, नहीं लगे तो भी कर दें, ये अच्छा नहीं लग रहा है ऐसे मत पढ़ाओ ऐसे पढ़ाओ। जो भी आप करना चाहें जिस प्रकार का उचित समझे उस प्रकार का कमेंट कर दिया करें, कम से कम कुछ तो कर दिया करें, निगेटिव अथवा पॉजिटिव कुछ भी। अगर पॉजिटिव करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा, निगेटिव करेंगे तो मैं अपने अंदर सुधार करूंगा क्या करना है। धन्यवाद।